तो जाहिन दोस्तों मेरे नमेतुल और स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल अतुल लिक्पिजर में दोस्तों यहां पे रियल्मी 5,6 और रियल्मी X50 में पास है यहां पे रियल्मी 5 में आप देख सकते हो अपकों सरती कौलर लिक्पिन,वाल फ्यहां देख सकते हैं अपत दोर कि आपके बैड़रे ब्यापक खासा-पकर ताकि आप बैटरी यूइडिंग इस्व मेरे यहां पे ब Pine Adsние यहां दो चाहिए ताकि आपकी बैटरी डेनिंग का इस्यू ना है तो दोस्तो वीडियों सुरू करने से पहले अगर से अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लिस सिक लिजएगा बैल आइकन को भी प्रेस कर लिजएगा अब यहां पर दोस्तों आप देख सकते हो अब रियालमी यू आइ में बहुत से लोगों को जब भी अपडेट भिला रियालमी 3 Pro यूजर । यूजर्स को यहां पर एक ही बात बुलनी जाती है यहां पर भाई बैटरी डेनिंग का इस्यू है और बैटरी यहां पर बहुत ही कम बैकप दे रही है तो यहां पे मैं दोनों ही variant यूज़ कर रहा हूँ, यहां पर चाइनिज वेरियंट है, इसमें भी चाइनिज रो में Realme UI की और इसमें मुझे कोई भी इशू नहीं नजर आ रहा है, और Realme 6 में यूज़ कर रहा हूँ, बहुत दिनों से, और Realme 6 भी मुझे यहां पर अच्छा यहां अंदर तक deeply हम जो use नहीं करते हैं, तो यहां पर Realme 5 यहां पर आप देख सकते हो, फर्स्ट में और, तो 5 में आपको बता दू, Color OS 6 है, और Android 9 है, तो 5 में option आपको देखने को मिल जाते हैं, बट Realme UI जब से आया है, तो Realme UI में बहुत ज़्यादा option आपको बैटी देखने को मिल रहा है, तो यहार तीन software यहां पर चेंज हो रहे हैं, ओल्ड वर्जन के compare में करूं, तो यहां पर पहले कुछ और वर्जन था मोबाईल में और अभी कुछ और है, मिन्स यहां पर newly वर्जन आगया है, Realme UI का Color OS 7 के साथ, तो यहार अगर आप कोई नए घर में जाओगा, example मैं आपको बता रहा हूँ, तो यहां पर आप जब तक यहां पर सामान चेंज नहीं करोगे, अड़ेस्ट नहीं करोगे, तब तक यहां पर problem आपको आने वाली है, जब तक आप यहां पर सब कुछ अड़ेस्ट कर लोगे, तभी आपको यहां पर अच्छे से र आपकर, mobile, realme UI में बात करो या फिर color OS 6 में, तो यहां पर इस टैप के इस यसी जो find कर लेता है, खोदी और यहां पर आप इसे one tap करके इस यसी को solve कर सकते हो, साथे साथ यहां पर आपको और भी option देखने को मिल जाते हैं, जैसे आप power saving mode में जाओगे, उपर के तरप आपको पचा सकते हो, और अगर आप चाहते हो कि brightness आपको नहीं reduce करना है, तो अभी आप यहां पर इसे off कर सकते हो, तो यहां पर अगर आप reduce screen brightness को option को on रखते हो, तो काफी ज़्यादा आच होगा आपके eyes के लिए और battery के लिए, बैटरी देनिंग कम होगी, वैसे भी मैं इस menu को हम इसे on रखता हूँ, बैटरी मुझे ज़्यादा बैकम मिलता है, यहां पर आप देख सकते हो, auto screen off को आप 50 second use कर सकते हो, 30 second भी कर सकते हो, तो इसे भी आप यहां पर on कर सकते हो, यहां पर disable background synchronizing का option मिलता है, इसे भी आपको यहां पर on ही रखना चाहिए, और यहां पर आप specific battery level पे भी आप pointer को रख सकते हो, यहां पर आपका users ज़्यादा है, तो आप पहले ही indicate कर सकते हो, तो यहां पर आपको ज़्यादा में रखना चाहिए, और अगर आपका battery users कम है, mobile users कम है, ज़्यादा आप gaming नहीं करते हो, तो आप इसे यहां पर कम पे भी रख सकते हो, यहां आप देख सकते हो, power users का जो एक option आपको देखने को मिलता है, यहां पर आप कल कितनी apps का use सबसे ज़्यादा किस app ने battery draining यहां पर हुआ है, आप उसको देख सकते हो, टू डेज अगो के भी अबाद में आप देख सकते हो कि कौन सी apps जो है, सबसे ज़्यादा battery यहां पर आप standby mode में रहते हो, जब आप सो रहे होते हो, तब इसे आप यहां पर always इसे on ही रखेगा, जब इसे आप on रखते हो, तो यहां पर थोड़ा से delay होगा, messaging अगरे notification आने में, बड़ उस समय आपको इसका कोई use नहीं रहता है, आप इसे हमेसा on रखेगा, यह जो है battery draining को काफी जगने को मिल जाता है, performance mode का, इसे आप second में ही रखेगा, smart performance mode पे यह चाप से ज़्यादा convenient है, और काफी ज़्यादा battery draining को यह रोकता है, पर अगला option आपको मिल जाता है, app की freeze वाला, यह option इसलिए important है, क्योंकि कुछ ऐसी apps होती है, जो background में running होते रहती है, यहां पर आप द जाएगी है, वो यहां पर off हो जाएगी, तो आप इस टाइप से इसे on रख सकते हो, और जब ही आप इसका use करोगे, और जब इसे आप दूसरे app में चले जाओगे, और यह background में run होती रहेगी, तो यह automatically यहां से freeze हो जाएगी, इसके बाद आपको देखने को मिल जाता है, आपको यहां पर एक और चीज़ बता दू, यहां पर आपको dark mode का support देखने को मिल जाता है, चोकि यहां पर अगर आप realme UI यूज़ कर रहे होंगे, तो यहां पर dark mode में रखके भी आप इसे use कर सकते हो, और साथी साथ आपको यहां पर cellular dark mode का option भी देखने को मिल जाता है, त यहां पर हो रही है, realme UI को लेकर, तो यहां पर मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, यहां पहुत सरे ऐसे reasons रहते हैं, जैसे कि हो सकता है कि आपके mobile में कुछ ऐसी apps running हो रही हो, जिसके बारे में आपको नहीं पता है, आपने install कर ली हो, या पिर कोई सी apps को आपने install जादा हो रही है, तो भी battery draining होती है, यह एक अलग fact है क्योंकि realme के अभी जितने mobile में, realme UI के update मिले हैं, mostly जो problem आ रही है, battery draining से related, realme UI के लिए आ रही है, यहां पर जितने mobile में realme UI update मिला है, वो काफी ज्यादा नए mobile हैं, तो जादी साथ मैं आपको यहां पर बोल दूँ, कि यहां पर बता दू, यह realme 5 है, मेरे left side में, और यहां पर realme 6 है, एक example, यहां पर realme 5 में, make money में, realme UI का update आने वाला है, यहां पर old version चल रहा है, realme 5 में, color OS 6 है, android 9 है, यहां पर जब भी आप नए version से, नए version के और आते हो, तब यहां पर आप नए ROM install करते हो, जैसे कि आप realme में, आपने देखा होगा, realme UI में ही update जो आया है, उसमें ही better training से related, यहां पर problem क्यों आ रही है, यहां इसलिए आ रही है, क्योंकि आप ने old ROM से new ROM install की है, अपने mobile में, और यहां पर एक साथ बहुत सारे software install हो गया है, means color OS 7 भी आ गया है, realme UI आ गया है, और साथ यहां पर लगता है, उसके बाद भी अगर आपको issue आ रहा है, सबसे अच्छा तरीका आपको एक ही बताता हूँ, आप जो है, अपने mobile को hard reset कर लीजेगा, इसलिए जिस्तों आपको setting section में, addition setting का option मिल जाएगा, जब आप उस option में जाओगे, तो यहां पे आपको ऊपर की तरप एक option मि reset करते हो, जैसे all erase के option में आप क्लिक करते हो, तो आपका सारा data जो है, वो delete हो जाएगा, इसलिए hard reset करने से पहले मैं आपको बता दू कि backup लेना बहुत जरूरी, आपके mobile का जितना भी data है, आप उसे backup ले लीजेगा, और उसके बाद ही यहां पे all erase के option प्रक्री कर गया, इस आप पी जो आपके mobile newly हो जाएगा, और साथ ही साथ बैटरी रेनिंग इसु छोड़िए, आपको कोई भी issue, कोई भी bug जो है, आपके mobile में देखने को नहीं मिलेगा, तो realme UI से related यह बात है, और भी अगर आप software install करते हो, तो hard reset जरूर से कर लीजेगा, तो अगर आपके realme UI मे या फिर आदर software में कुछ battery running का issue आ रहा है, तो सबसे पहले जो मैंने option बताया, जो की company ने दी है, उसे आप try करीजेगा, और अगर इसके बाद यह option problem नहीं स्वाल होता है, तो यहाँ पे आपको hard reset कर लीजेगा, backup जरूर से ले लीजेगा, इसके बाद भी अगर कुछ problem होती यहाँ ओने मतरम